नमस्कार दोस्तों, सिविल ग्यान में आपका स्वागत है, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मेश की कटिंग लेंद निकालना, ठीक है न, अब यह मेश क्या होती है, बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होगा, कि यह होती क्या है, कहां लगती है, पहली बार देख रहे होंगे, बहुत सारे लोग, कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं आपको बता देता हूँ, कि जो मेशर ब्रीज होता है, मेशर ब्रीज में, या तो पेडेस्टल में लगती है, या फिर जो जेक लोकेशन होती है, वहाँ पर लगती है, तो अब यह मेशर ब्रीज के बारे में आपको जानना हो तो major bridge वाला वीडियो देखिए उसमें आपको सब पता चल जाएगा किस तरीके से पूरी drawing होती है कहां पर कौन कौन सी चीज लगती है ठीक है ना तो आपको समझ में आ जाएगा ठीक है ना तो ये abattment cape में pier cape में जितने भी pedestals होते हैं उसके अलावा जितने भी jack locations होते हैं और उसके अलावा जो bearing होती है bearing के ऊपर जो अपना bearing के ऊपर जो concrete होता है गर्डर वाला उस वहाँ पर एक mesh लगती है तो mesh बहुत सारी जगे लगती है लेकिन बहुत सारे लोग इसकी जो size रेती है बनावट रेती है उसको देखके घबरा जाते हैं है ना कि ये है क्या ये है क्या कि समझ में नहीं आ रहा है बना क्या हूँ आए इसको बनाएंगे कैसे उसी में confused हो जाते हैं लेकिन confused होने की जरूत नहीं है आप लोगों को ये अपने आप मालूम चलेगा नहीं भी चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है आप बिना engine की गाड़ी हो और मैं धक्का देने वाला बेठा हूँ मैं धक्का दे दूँगा कुछ दूर तक तो चलेगी ठीक है ना लेकिन उतनी दूर तक में अगर आपको समझ में आगया कि नहीं भई अब engine लगाना पड़ेगा तो फिर आप अपने आप आगे प्रोसीड करते जाओगे चीज है ना फिर आप जब सीखोगे तब engine की क्या जरूरत है आप खुद engine मन जाओगे तो अभी मेरा काम धक्का देने का है अब मैं धक्का देना इस्टार्ट कर रहा हूँ आपको ठीक है अब यहाँ पर आप लोग देखिए जो दिख रहा है दरसल है तो वेसा ही लेकिन वेसा है भी नहीं तो यहाँ पर यह दो reinforcement से मिलके बना हुआ है जैसा कि यह दिख रहा है आपको वेसा है नहीं अब यह क्यों नहीं है यह देखो मैं आपको बताता हूँ कि क्यों नहीं है यह मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब देखो जो मैं बनाओंगा न उससे आपको clear हो जाएगा थोड़े कि यह है क्या अब मुझे लग रहा है कुछ समझ में आ गया होगा आपको है ना कि यह क्या है आखिरकार तो यह इस तरीके की ring है इस तरीके का मतलब मूडा होँ एक तरह से है इसको बहुत सारे लोग मेश रेइनफोर्समेंट नहीं बोलके इसको बहुत सारे कॉंट्र क्या बोलते हैं जलेभी जलेभी बनानी है साब मेश तो कोई कोई बोलता है अब मुझे नहीं पता तो हम लोग जब साइट पर काम करते थे तो हम लोगों नहीं तो जलेभी सुना था है ना मेश ब्रिश पे तो इसको जलेभी बोलते साब बहुत सारे लोग जलेभी क्या होती है यह नोर्थ इंडि दिशएज हैं उसके नाम हम को पहले नहीं पताते तो उधर की डिशेज के यहां के लोगों कैसे पता हुआंगे तो 그러면 तो इस तरीके से यह दो से बनीवय होती है है ना स्नेक स्टेस में बनी यह होती है पूरी इस तरीका से एक औरे दूसरी बाहूले¿ फिर वापस से इसके उपर में, इस तरीके से, यह इस तरीके से होके और यह इधर में खतम, और यह पूरी अपनी मेश बनके तयार हो गई, तो अब जो पहले दिखने में कितना टेड़ा लग रहा था, दरसल था कितना सीधा, बहुत सीधा, एकदम सीधा सिंपल, अब यह भी इसके उपर एक और आ गई, तो यह भी complicated लगने लग गया, लेकिन जब एक था, तो कितना अच्छा लग रहा था, तो अब इसकी cutting length कैसे निकालें, सबसे बड़ी बात तो होई है, हम लोग फाल्तु की बाते कर रहे हैं, में बात तो बात करना हम लोग चालू करेंगे, तो इसकी cutting length निकालना दोस्तों आसान है, सबसे पहले हमको इसके dimension read करने पड़ेंगे, diameter क्या है उसको छोड़ दीजे, diameter से आप कोई मतलब मत रखिए, ठीक है, आप लोग खाली इस से मतलब रखिए, क्योंकि इसमें कोई भी bend deduction नहीं होने वाला है, ठीक है ना, इतनी आप बात ध्यान रखिए, ठीक है, यह फिर हम लोग कभी discuss करेंगे, क्यों नहीं होता है, तो अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, कि यहाँ पर कुछ dimensions दी गई है, जैसे कि इसकी outer to outer 600 mm दी गई है ना, और इधर भी 600 mm दी गई है, है ना, तो यहाँ पर ring जो है, वो एक ही size की बने की cool मिला की है, जैसे कि आप लोग इधर से देखेंगे, यह वाला offset तो इधर में 50 mm है, और इधर से भी देखेंगे, आप लोग तो यहाँ से यह वाला offset है, वो भी 50 mm का है, और इधर में जो gap है, वो भी 100 mm की है, और इधर भी जो gap है, वो भी 100 mm की gap है, है ना, तो यह हमको पता चल गया, अब हमको क्या करना है, देखिए इस gap को है ना, center to center लेके चलिएगा, है ना, तो आपका बराबर आ जाएगा, आप इसको center to center लेके नहीं चलेंगे, तो गड़बड हो जाएगी, लकी सी, ठीक है, नहीं, इसको नहीं भी लेके चलेंगे, outer to outer भी consider करेंगे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, outer to outer की जे consider कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग कर सकते हैं, इसको outer to outer भी कर लेंगे, यह आपना outer to outer कर लिया, यह भी outer to outer हो गया, तो यह gap भी 100 हो जाएगी, और यह gap भी 100 हो जाएगी है, है ना, कोई प्रोबलम नहीं है उसमें, लेकिन जब आपकी यह gap 100 होगी, आप देखेंगे कि यह gap 100 होगी, जो outer to outer है, तो फिर यह वाली gap आपकी कम हो जाएगी है, है ना, अगर माली यह 10 mm कार एंफोर्समेंट हो, यह 80 रे जाएगी है, लेकिन अपने को कितनी चाहिए, 100, इसलिए center to center लेने का, और यह वाला जो portion है, इसको आप लोग पूरा center to center consider कर रहे हैं, उससे कि यहाँ से जब आप नापेंगे, तो 50 mm आप बार की तरफ आएगे, बाकि इससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, यह आप 100 की spacing maintain कर लेंगे उससे, यहाँ से इसकी और यहाँ से इसकी और यहाँ से center पर आएगे, तो आपको 50 mm मिल जाएगा, फिर वहाँ से जब आप center पर आएगे, तो 50 mm बागी तरफ, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा negligible रहेगा वो, उससे कुछ ज़्यादा फरक पढ़ने वाला है नहीं, तो जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पर यह 100 है और इधर में भी 100 है, अब आपको करना क्या एक्चुली, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से 100 दिया गया है, और इस तरीके से 50 दिया गया है, तो 50 क्या होगी radius, 50 होगी radius और 100 होगी डाया, मतलब कूली मिला के क्या था, कि यह 100 mm diameter का एक circle बन रहा है, तो अगर यहीं पर इसको end होना है, यहाँ से अगर यह आधा ही जा रहा है, मतलब यह क्या होगी एक semi circle बन गया, तो आप लोग जानते हैं कि आप लोग perimeter कैसे निकालते हैं, पाई into d से आपका क्या निकलेगा, पूरे circle का perimeter निकलेगा, लेकिन आप इसको अगर आधा करना चाहते हैं, तो आप लोग क्या करेंगे, पाई d by 2, है ना, तो सबसे पहली बात तो हो गई, यह कि इस round का आप लोगों को perimeter कैसे निकालना है, ठीक है, उसके बाद में फिर अगली बात, कि अब हम लोगों को यह length निकालनी है, अब यह length कहां से कहां तक हो जाएगी, यहां से यहां तक, यहां से लेके, और यहां तक length हो जाएगी, वो कितने हो जाएगी, देखिए यहाँ पर कितना दिया हुआ है यहाँ पर न आप लीजिए इसको तो सिंपल है यहाँ तो कुछ है नहीं कि यह पूरी 10 मिटल लंबी मेश बन रही है या क्या है आपको जो दिख रहा है वो सामने है और यह दिया भी गया है कि 600 mm का दिया गया है और 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस स्पेसिंग्स आ रही है मतलब कितनी 500 mm की स्पेसिंग्स यहाँ पर आ रही है और इसमें कितने लगे हैं 500 में 6 लग जाएगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरीके से इधर भी देखेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 है ना तो अपने पास में 6 स्टेट्स बार है मतलब अब यह देख सकते हैं कि स्टेट्स जो हमारी स्टेट्स लाइन्स जो है वो हैं कम से कम 6 है ना 6 ही है कम से कम क्या करें और जो सेमी सरकल से हैं वो कितना है यहाँ पर काउंट कर लिजे 1, 2, 3 एक ही मेश का काउंट करना है ना अगले मेश का काउंट निकरना है क्योंकि अगले मेश की कटिंग लेंद भी वो ही से माने वाली है क्योंकि यह पूरा स्क्वाइर में 600 बाई 600 की यहाँ पर मेश है है ना तो एक की निकालेंगे तो अगले की भी वही आईगी है न इसलिए हम एक की निकालते हैं किसी की तो हम आल लिजे कि इसकी निकाल रहे हैं ये इसकी निकाल रहे हैं हम लोग है न तो अब इसमें कितने semi circle हैं एक दो तीन और चार पाँच छे और साथ मतलब semi circles कितने हो गए है seven numbers है न मतलब आपको seven numbers into pi d2 करना पड़ेगा pi d by 2 करना पड़ेगा और six step portions हैं तो उसके लिए आपको कितना करना पड़ेगा 500 है न यहां से लेकि 100, 200, 300, 400 और 500 तो ये 500 mm हो गया है न ये 500 mm हो गया अब इसको आप solve कर लीजिए तो कितना निकलता है वो आपको पता चल जाएगा तो यहां पर हम लोग solve कर लेते हैं कि यह भी कितना निकल जाएगा तो यहां पर pi into d कितना हो गया 100 mm है न d by 2 अब इसको हम लोग solve कर लेंगे तो कितना निकलेगा तो यह निकलता है 157 mm, है ना, तो 157 mm into कितना 7, तो यह कितना बन जाता है, यह बन जाता है 1099, है ना, तो कुछ यहाँ पर हमारा 157 point ऐसा कुछ आ रहा था, तो हम लोग इसको 1099 मतलब इसको 1100 माल लेते हैं, है ना, 1099 एक mm में क्या जाता है, ठीक है, तो यह हो गया अपना 1100 mm यह जितने भी semicircles थे, इनकी 11 mm हो गया, आप देखिए, है ना, कि कितनी लेंद इन में चली गई, कितनी लेंद, है ना, और यह कितना बचा आपना, 3000 mm, ठीक है, 3000 mm यह हो गया, अब इन दोनों के लावा और क्या बच रहा है, और भी कुछ हम लोग चेक कर लेते हैं, तो यह हम लोग देख सकते हैं कि इस end के बात में यह इधर की तरफ जा रहा है कुछ है, और इधर में भी इस end की तरफ जा रहा है कुछ है, तो इसको हम लोग 75 mm मान सकते हैं, हम लोग तो वैसे क्या करते हैं कि यहां तक इसको touch कर देते हैं, तो हम लोग 100 mm भी मान सकते हैं, यह दे 25 mm यहाँ पर हम लोगों न दिया है तो यहाँ पर दो इस तरीके से दो end हो रहे हैं तो हम लोग इसको 150 mm और बढ़ा देंगे हैं तो अब यह total length क्या बन जाती है तो यह बन गई 4250 mm एक 600 mm की size की हम लोगों को यह बनाने के लिए सोचिए 4250 mm लगती है कितना लंबा हो जाता है आप लोग 4.250 आप लोग नाप के दखेंगे तो कितना लंबा सरिय होता है एक छोटी सी mesh बनाने के लिए इतना सरिय जाता है और इसका double यह भी नहीं इसका double है ना तो जब आप एक की बात करते हैं तो एक की बात करते हैं मेश की मतलब हाफ मेश की बात करते है तो इतना आता है अगर दोनों की कटिंग लेंद हो की तो कितने हो जाएगी इंटू टू एसा नहीं है कि आप दोनों में पूरा जोड़के और 8.5 mm का सरिय काड़ दो 4.250 का एक कटेगा यह तो यह थी मेश की कटिंग लेंथ बहुत ही सिंपल थी निकालना बस आपको इमेज देखने में कॉंप्लिकेटड लग रही थी लेकिन थी बहुत सिंपल है ना तो वीडियो लाइक करें अगर पसंद आया हो तो और कम से कम अपने 5 दोस्तों के साथ जरूर शेर करें इस